पोहा कैसा लगा आपको?
अच्छा हो रहा है।
My God, काले बादल तगड़े वाले।
बारिश आ गई।
सरप्राइज! ये अंदर से खाली होगा तभी तो इसके अंदर हम बाकी का सामान भरेंगे। आपके घर में आपका स्वागत है।
बढ़िया हो रहा है।
पता नहीं क्यों आज इतनी थकान होगी, जैसे पीट रखा हो किसी ने। Hi YouTube family, welcome back to my channel. Hope so आप सभी एकदम बढ़िया हो गए। गाजियाबाद वाली गुड वाली मॉर्निंग, नए दिन के साथ नए व्लॉग की स्टार्टिंग कर दी। अभी मैंने आपके सामने घर की साफ सफाई हो चुकी है, मैंने नहा लिया है, तैयार हो चुकी हूँ। ये जो कुर्ती आप देख रहे हो मैंने वेयर की हुई है, ये मेरी न्यू कुर्ती है। ऐसा नहीं है कि ये कुर्ती मैंने अभी खरीदी है, ये कुर्ती मैंने कम से कम छः या सात महीने पहले खरीद ली थी, लेकिन मैंने इस उम्मीद में ही बचा के रखी हुई थी कि आप हम कहीं बाहर घूमने के लिए जाएँ तो काम आ जाएगी। होता है ना, कहीं घूमने के लिए जाओ तो न्यू न्यू से कपड़े पहनो तो अच्छा लगता है, खुद को अच्छी वाली फीलिंग आती है। लेकिन पता नहीं वो टाइम कब आएगा जब हमें घूमने का मौका मिलेगा। तो इसलिए मैंने ये डिसाइड किया कि जो भी कपड़े मेरे पास हैं वो मैं घर में ही वेयर करने अब से शुरू करूंगी, चाहे वो नए हैं चाहे कैसे भी हैं। मतलब ट्रेंड के हिसाब से तो देखो मैं चलती नहीं हूँ, मैं चलती हूँ मेरे बजट के हिसाब से। तो लास्ट भी मैंने जब अपने कपड़े वगैरह शेयर किए थे तब एक दो कमेंट ऐसे भी आए थे कि दीदी ये पहले के कपड़े हैं, पहले के ट्रेंड के कपड़े हैं। तो मैं तो भैया ट्रेंड के हिसाब से बिल्कुल भी नहीं चलती, क्योंकि हम उतने रईस नहीं है, हम मिडिल क्लास फैमिली से हैं, हम चलते हैं अपने बजट के हिसाब से। तो चलिए करते हैं दिन की शुरुआत पूजा पाठ के साथ। बाकी दिन भर में जो भी होता रहेगा दिखाती रहूंगी आपको इस व्लॉग में, तो बने रहिए व्लॉग में मेरे साथ। भोले मेरी नैया को भव पार लगा देना, है आपके हाथों में, है आपके हाथों में, मेरी बिगड़ी बना देना शंकर मेरी नैया को। तुम शंख बजा करके दुनिया को जगाते हो, डमरू की मधुर धुन से तुम स्वर्ग दिखाते हो। मैं मूरख सब मेरे, मैं मूरख सब मेरे, अवगुण को भुला देना भोले मेरी नैया को, शंकर मेरी नैया को, भव पार लगा देना है आपके हाथों में, मेरी बिगड़ी बना देना शंकर मेरी नैया को। जो जला लिया अभी मैंने पूजा पाठ कर लिया है। जैसे कि आपने व्लॉग में देखा होगा, पीछे से हम डी मार्ट गए थे, वहाँ से पोहा लेकर आई थी मैं। तो भी नाश्ते में पोहा ही बनाने वाली हूँ। चलो चलते हैं रसोई में। टन टन लीजिए, यहाँ पर हमारा गर्मा गर्म पोहा हो चुका है तैयार। जोशी जी भी अंदर पूजा कर रहे हैं। जैसे ही इनकी पूजा होती है समाप्त, फिर हम सर्व करेंगे पोहा।
यहाँ पर अभी सुबह का गर्मा गर्म नाश्ता किया जा रहा है। Good morning Joshi ji, कैसे हो आप?
Good morning. बढ़िया,
पोहा कैसा लगा आपको?
अच्छा हो रहा है, बढ़िया।
Thank you, thank you so much, आपने मेरी इतनी सारी तारीफ की।
Welcome welcome.
Joshi ji जा रहे हैं अभी ऑफिस। ओए ये कौन है? किसने आके मुझे पकड़ा? कौन है ये? अले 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 अले, ये तो लव है, ये तो लव है। <laughs> जोशी जी चले गए अभी ऑफिस, उनके साथ ही मैंने भी ब्रेकफास्ट कर लिया था। तो यहाँ पर भी बर्तन साफ किए जा रहे हैं। कुछ काफ़ी दिनों के बाद पोहा खाया तो खाने में काफ़ी यम्मी लग रहा था। हाय हाय गर्मी, उफ, उफ, गर्मी हमारे यहाँ तो तगड़े लेवल वाली गर्मी पड़नी शुरू हो चुकी है। पसीने से मूछें भी बनने लग गई हैं मेरी तो। देखना हाथों का सत्यानाश हो गया, सारे दाने दाने हो गए हैं। ये मच्छर जहाँ काट ले वहाँ दाना बन जाता है। शाम को ही मैं लगा देती हूँ ऑल आउट, लेकिन यहाँ के मच्छर इतने तगड़े, इतने जहरीले हैं जो जहर खा के भी जिंदा रहते हैं और इनके अंदर इतनी क्षमता रहती है कि इंसान का खून पी पी के पी पी के ऐसे ढोल जैसे बन जाते हैं, फिर इनसे उड़ा भी नहीं जाता। फिर मैं रैकेट से पटाक करके मार देती हूँ। अगर ये रैकेट ना होता तो पता नहीं मेरा क्या ही होता। ऑल आउट से तो उनको कोई फ़र्क वर्क पड़ता नहीं है। देखो यहाँ पे भी दाना सा हो रहा है, ये भी मच्छर का खाया हुआ है, यहाँ पे भी मच्छर ने खा रखा है। बहुत परेशान हूँ भैया मैं मच्छरों से। <laughs> तो फिलहाल घर का सारा कामकाज निपट चुका है, तो अभी मैं फ़ोन का कामकाज निपटाने लगी हूँ, आपके कमेंट्स के रिप्लाई करने लगी हूँ, व्लॉग एडिट करने लगी हूँ। तो मिलती हूँ आपको मैं ब्रेक के बाद। फाइनली अभी मेरे फ़ोन का सारा कामकाज निपट चुका है, मैंने आपके कमेंट्स के रिप्लाई भी कर लिए हैं, व्लॉग भी एडिट कर लिया है। शाम के तकरीबन चार बजने वाले हैं अभी, और यहाँ पे मेरे फेस के सामने चल रही है रिंग लाइट और मैं बनाने लगी हूँ आपके लिए इंस्टा पे कुछ reels. Good evening YouTube family, शाम के तकरीबन पाँच बजने वाले हैं अभी। अंशी आई नीचे, कह रही चलो फटाफट चाची जी छत पे चलो, क्योंकि फिर आंधी आने वाली है, फिर हम छत पे नहीं जा पाएंगे, बारिश आने वाली है। तो मौसम ऐसा ही हो रहा है कि आंधी तूफान एक बार फिर से आ जाएगा, बारिश आएगी। पता नहीं क्या पकड़ रखी है ये चीज़ ना कि डेली शाम को ये होना ही होना, ये ज़रूरी हो गया। ऊपर देखो काली काली घटाएं, ओ my God, काले बादल तगड़े वाले, और ऐसे लग रहा है सारे बादल हमारे घर के ऊपर लगे हुए हैं।
बारिश आ गई है, बा, बारिश आ गई, चलो नीचे।
हो गए शुरू, हल्के हल्के से छींटे आने शुरू हो चुके हैं। कितने जोर जोर से पेड़ लहरा रहे हैं, देखिए झूम रहे हैं, ये भी हवा में मजे ले रहे हैं जिंदगी के। ये क्या बात है भैया, बीच में धूप सी आ गई, बीच में छाया सी हो गई, ये क्या हो गया? ये देखिए हल्की हल्की बूंदाबांदी शुरू हो चुकी है यहाँ पर। सरप्राइज, ये देखिए हमारी आंखों के बिल्कुल सामने यहाँ पे रेनबो बना हुआ है, यहाँ से स्टार्ट है। टिंग डिंग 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 डिंग। नाम है तेरा तारणहारा, कब तेरा दर्शन होगा, जिसकी प्रतिमा इतनी सुंदर, वो कितना सुंदर होगा।
वो कितना सुंदर होगा। तुमने तारे लाखों प्राणी, ये संतों की वाणी है। तेरी छवि पर ओ मेरे शंकर, ये दुनिया दीवानी है। भाव से तेरी जोत जगाऊं, जीवन में मंगल होगा। जिसकी प्रतिमा इतनी सुंदर, वो कितना सुंदर होगा, वो कितना सुंदर होगा। जो जला ली थी मैंने, पूजा पाठ कर लिया था। मम्मी बाहर गली में बैठे हुए थे सबके साथ, तो थोड़ी देर मैं भी बाहर चली गई सबके साथ, वहीं पे बैठ के मैं भी बातचीत कर रही थी। फिर तकरीबन सात बजे मैं अंदर आई, मैंने व्लॉग अपलोड किया। फिर मैं सोचने लगी कि क्या बनाऊं खाने में। हर गृहिणी का, हर हाउसवाइफ का सबसे बड़ा यही टॉपिक होता है कि खाने में क्या बनाया जाए, क्या बनाए। यही सोचते हुए आधी उम्र तो हमारी ऐसे निकल जाती है। सुबह का हो गया, दोपहर में क्या बनाए, दोपहर का हो गया, रात को क्या बनाए। अभी दोपहर में मम्मी और मैं ही घर पे होते हैं तो हम खाते नहीं है। मैं तो कुच्चू के साथ सुबह टाइम में नाश्ता कर लेती हूँ, मम्मी लेट खाना खाते हैं क्योंकि वो लेट नहाते हैं, बिना नहाए वो खाना नहीं खाते। तो सीन कुछ ऐसा सा है। तो मम्मी का दोपहर का और सुबह का नाश्ता मोस्टली एक साथ ही होता है। आपने नोटिस भी किया होगा जब कुच्चू कहीं बाहर साइड पे जाते हैं तो मम्मी और मैं एक साथ खाते हैं, क्योंकि मेरा अकेला खाना खाने का मन नहीं करता। तो वही हो जाता है कि दोनों टाइम का एक बार में खाना खा लेते हैं। तो अभी इस समय शाम के समय मुझे होता है कि हल्का फुल्का सा मैं कुछ खाऊं। वैसे मैं चाय के साथ कुछ ना कुछ खा लेती थी, लेकिन अभी फिलहाल काफ़ी टाइम से मैंने चाय भी छोड़ रखी है, तो वो वाला ऑप्शन भी खत्म है फिलहाल मेरा। और अकेला यार क्या, अकेले के लिए क्या बनाऊँ क्या खाऊं, मेरा मन नहीं करता। तो इस चक्कर में मैं थोड़ी सी खुद के लिए आलसपना सा दिखा देती हूँ। तो अभी मेरे दिमाग में एकदम से आया कि मैं भरी हुई शिमला मिर्च बना लेती हूँ। आपने कुछ के मुँह से ये बात सुनी होगी, जिस दिन ये सामान ये सब्जी वगैरह लेके आए थे, आपने ब्लॉग में देखा होगा, उस दिन बोल रहे थे शिमला मिर्च ना भर के बड़ी स्वाद बनती है, भर के बड़ी स्वाद बनती है। तो उनको खिलाई थी मैंने, पर जब से हम इस घर में आए तब से I think मैंने बनाई नहीं है भर के शिमला मिर्च। वो जब हम लक्ष्मी नगर आते थे वहाँ पे बनाती थी मैं, वहाँ पे इन्होंने खा रखी है काफ़ी बार। टिकटॉक पे उसकी रेसिपी भी शेयर की थी इवन मैंने शॉर्ट शॉर्ट करके। तो अभी यहाँ पे मैं शिमला मिर्च लेकर बैठी हुई हूँ। तो छोटे साइज़ की शिमला मिर्च ली है मैंने, दस पीस है शिमला मिर्च के ये। तो मैं इसको भी बीच से अच्छे से, हम बीच से इसको काट लेंगे, इसके बीज निकाल लेंगे। तो मैंने कहा चलो बना रही हूँ तो रेसिपी आपके साथ शेयर कर देती हूँ। नाम है तेरा तारणहारा, कब तेरा दर्शन होगा। ये देखिए, टिन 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 टिन। अब इसके अंदर जो बीज वगैरह वो भी निकाल लेंगे अच्छे तरीके से।
ये अंदर से खाली होगा तभी तो इसके अंदर हम बाकी का सामान भरेंगे। चाहे देखो भरे हुए करेले हैं, चाहे भरी हुई शिमला मिर्च है, भरे हुए टिंडे हैं, जो भी चीज़ है, इन चीज़ों में मेहनत ज़रूर लगती है, लेकिन ये खाने में बहुत टेस्टी होते हैं। और हरी सब्जियां तो वैसे हमारी सेहत के लिए कितनी अच्छी होती हैं, ये जानकारी तो आप सबको होगी, ये तो बताने वाली कोई बात ही नहीं है। आंखों की रोशनी एकदम से तेज हो जाएगी भाई, हरी हरी चीज़ें खाया करो, हरी हरी सब्जियाँ जितनी हो सके। तो यहाँ पे मैंने ऑलरेडी, मैं ये आपको पहले दिखा देती हूँ, यहाँ पे मैंने अदरक बारीक बारीक टुकड़ों में काट रखा, दिख रहा है आपको, ये रहा। और इसके साथ ही टमाटर मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ। वैसे मैं टमाटर नॉर्मली यूज़ नहीं करती हूँ, मैं अदरक, लहसुन हो गया और प्याज हो गया, ये तीन चीज़ें यूज़ करती हूँ। लेकिन फिलहाल मैं प्याज यूज़ कर नहीं सकती तो फिर मज़ा सा नहीं आएगा ऐसे, तो इस चक्कर में मैं थोड़ा सा भी यहाँ पे टमाटर यूज़ कर रही हूँ। तो आप अगर बना रहे हो तो आप ज़रूर यूज़ करना। पर जहाँ मैं टमाटर यूज़ करूँगी वहाँ पर आपको प्याज, अदरक और लहसुन यूज़ करना है। तो इसी तरीके से जैसे हमने पहले शिमला मिर्च क्लियर की है वैसे ही बाकी भी कर लेंगे। ये बीच में जितना भी कुछ है ना इसका अटरम पटरम ये सब निकालना है, बिल्कुल खाली करना है इसको अंदर से। कुच्चू को फ़ोन किया था, कुच्चू कह रहे हैं कि मैं आ रहा हूँ, कुच्चू रास्ते में ही है, फटाफट से बस वो आ जाए। एक्चुअल में सीन ये है कि आलू घर में हो रखे हैं ख़त्म, कट्टा कुच्चू लाए थे वो आपने ब्लॉग में देखा था, कट्टा खोलना है वो वाला, और उसमें आगे आगे बड़े आलू हैं, पीछे पीछे छोटे आलू। मैं सोचूं छोटे छोटे आलू उबाल लूँ तो वो सही रहेगा, बड़े आलू किसी और काम आ जाएंगे आगे। तो इस चक्कर में मैं अभी वेट कर रही हूँ, उनका अभी आलू उबाले नहीं है, मुझे आलू उबालने हैं। तो जब जोशी जी आएंगे कट्टा खुलेगा तभी आलू निकलेंगे, तभी आलू उबलेंगे। <laughs> तो मैंने कहा तब तक जितनी तैयारी कर सकती हूँ उतनी तो कर लूँ।
डन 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 डन। यहाँ पर सारी शिमला मिर्च साफ कर ली है मैंने और इसके अंदर से निकला हुआ मटेरियल सारा ये रहा। हाय जोशी जी,
हेलो,
आपके घर में आपका स्वागत है।
thank you,
Joshi ji आ गए थे ऑफिस से, आज टाइम पे घर वापस आ गए थे। तो आके उन्होंने पहले मेरी हेल्प की, बोरी से आलू निकलवाए, फिर आलू भी उबल चुके हैं, उबल के आ चुके हैं, अभी तो गर्म हो रहे हैं थोड़े से। मैंने कहा पंखे के हवा से थोड़ा ठंडे हो जाएंगे फिर छीलेंगे, लेकिन इनको तो गर्म लगता ही नहीं है, मुझे तो इतना गर्म होने लग रहा है, मुझे यहाँ तक सेक आ रहा है इसका, लेकिन इनको गर्म वर्म कुछ नहीं लगता। महाराज जी लगे हुए छीलने में। जोशी जी देखो नींबू पानी बनाया है, नींबू पानी
thank you.
Test test करके थोड़ा सा बता दो कैसा बना है।
बढ़िया।
सही है। कुछ भी बनाओ, लोगों का कमेंट भी आता है दीदी आप कुछ भी बनाओ जीजू हमेशा बढ़िया ही बोलते हैं। आप सच में बढ़िया बनाते हो कि जीजू को आदत ही हो गई है? रुको मैं सही से कमेंटिंग बताऊंगी, मैं सही से बताऊंगी। नहीं वाकई में अच्छा बनाया मैंने, सच में अच्छा बनाया।
यहाँ पर जोशी जी अभी chikku ka shake बनाने लगे हैं। चीकू को छीलकर चार हिस्सों में कर कर डाल दिया गया है। अभी बीच में ऐड किया जा रहा है दूध।
ऊपर से यहाँ पे ड्राई फ्रूट भी डाले जा रहे हैं। प्रोफेशनल काम हो रहा है, देख रहे हो
चीकू का जूस पी के देखो।
आप। भी क्या आए हो क्या? आपने टेस्ट कर लिया ना? कैसा रहा?
खट्टा ना मिर्च के क्या हो रहा है?
खट्टा हो रहा है?
ठीक है,
ऐसे आंखें क्यों बंद की थी?
बढ़िया हो रहा।
ये प्लेट तो मैं आपको ऑलरेडी दिखा चुकी हूँ और सेकंड प्लेट जो भी अभी जस्ट तैयार हुई है ये है जो आलू बॉयल किए थे उनको छीला है, उसके बाद उनको मैश करके यहाँ पे इस तरीके से रख दिया है। और जोशी जी का मन कर रहा था chikku ka shake पीने का, तो वो मुझे ज़्यादा परेशान नहीं करते, उनको पता है कि अपने काम में लगी हुई है, तो फटाफट से आके अपना शेक बना के उन्होंने भी पी लिया, मम्मा को पिला दिया। मुझे chikku ka shake अच्छा नहीं लगता इसलिए मैंने पिया नहीं है, जस्ट थोड़ा सा इनके में से टेस्ट किया था, सच में बहुत यम्मी बना था, बहुत टेस्टी बना था। तो ये लोग लुत्फ़ ले रहे हैं शेक का। तो यहाँ पे हम तब तक बाकी की तैयारी कर लेते हैं और दिखाती हूँ आपको रेसिपी।
गर्मा गर्म तेल में यहाँ पर डाल लिया गया है जीरा, इसके साथ ये भी अदरक डालने लगी हूँ। अदरक के ब्राउन होते ही यहाँ पर डाला जाएगा अभी टमाटर। टमाटर को पकने देंगे यहाँ पर अच्छे तरीके से। इसके साथ ही इसमें स्वाद अनुसार मसाले डाल लेते हैं। अभी कोई स्पेशल मसाला यहाँ पर यूज़ नहीं किया जा रहा है, नॉर्मल जो सब्जी में मसाला यूज़ करते हैं वही है। नमक है, थोड़ा सा गरम मसाला है, लाल मिर्च है, हल्की सी हल्दी है। मिक्स कर लेंगे, अच्छे तरीके से पका लेंगे। कलर से अंदाज़ा लग रहा होगा आपको कि तड़का कितना मस्त बना है। तेल ऊपर तैर के आ चुका, तड़का तैयार है हमारा।
अभी जो हमने पेस्ट तैयार किया आलू का, इसको ऐड कर लेंगे इसमें।
तड़के के साथ मिलाकर यहाँ पर आलू का वो पेस्ट तैयार कर रही हूँ मैं जो हम शिमला मिर्च के अंदर भरेंगे अभी। तो ऑलमोस्ट तैयार हो ही चुका है ये मसाला तैयार हो चुका है। यहाँ पर हमारा कढ़ाई से मैंने इस मसाले को ट्रांसफ़र कर लिया है प्लेट में और थोड़ा फैला के इसको रखा है ताकि ठंडा हो जाए फटाफट से। फिर हम इस मसाले को भरेंगे शिमला मिर्च के अंदर।
चम्मच की सहायता से मैं मसाला ले रही हूँ और इसके अंदर हम भरेंगे। अंदर तक चम्मच आराम से जाने दीजिए क्योंकि इसका मुंह मैंने काफ़ी अच्छे तरीके से खोल रखा है और अंदर से बिल्कुल खोखली है। इसको खाली करने का रीज़न यही होता है कि जो हम मसाला इसके अंदर डाल रहे हैं वो अच्छे तरीके से इसके अंदर चला जाए। और मसाला मैंने काफ़ी सारा बनाया, बिल्कुल भी कंजूसी नहीं की मसाला बनाने में। अगर ये बच भी गया तो फिर भी चोखे की तरह इसको यूज़ किया जा सकता है। वैसे भी खाने में बहुत टेस्टी लगता है। और एक बात का ध्यान रखना कि आप जो इसमें मसाला डालोगे, नमक, हल्दी, मिर्च जो भी डाल रहे हो, मतलब आप वो मसाला थोड़ा सा तेज़ ही रखना, क्योंकि इसके बाहर अभी देखिए शिमला मिर्च का कवर है, इसके अंदर मसाला है, तो टेस्ट जो है वो कम नहीं होना चाहिए। हर मसाले का टेस्ट जो है बराबर आना चाहिए। देखिए बढ़िया तरीके से हमारी शिमला मिर्च यहाँ पे भर चुकी है। इसी तरीके से बाकी की सभी शिमला मिर्चों को भी हम भर लेंगे।
डन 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 डन। तेल बढ़िया तरीके से गर्म हो चुका है हमारा, चारों तरफ फैला लेंगे तेल को।
भरी हुई शिमला मिर्च को हमने गरम गरम तेल में डाल दिया है। तेल ज़्यादा नहीं है, सिर्फ उतना सा तेल है जितने में हमारी शिमला मिर्च पक जाएगी। इसको बार बार अल्टाना पलटाना होगा, इस काम में थोड़ा टाइम लगेगा। लीजिए, यहाँ पर हमारी गर्मा गर्म भरी हुई शिमला मिर्च तैयार हो चुकी है। देखने में भले ही इतनी अच्छी ना लग रही हो, लेकिन मुझे यकीन है कि टेस्ट में पक्का ये टेस्टी बनी होगी, क्योंकि इसको पकाने में काफ़ी टाइम लग गया मेरे को। यहाँ खड़े खड़े कम से कम दस से पंद्रह मिनट हो गए। सिम गैस पर मैं इसको पका रही हूँ। तो अभी तैयार हो चुकी है ये, अभी फ्लेम बंद करने लगी हूँ मैं। भरी हुई शिमला मिर्च की सब्ज़ी हमारी हो चुकी है तैयार। जस्ट अभी मैं रूम में आई हूँ, खड़े खड़े लाते भी दर्द होने लग गई आज तो, क्योंकि बहुत टाइम लग जाता है सिम फ्लेम में पकाने में, आपको पता ही है। तो अभी जोशी जी ने मेरे लिए यहाँ पे शेक बोल सकते हैं इसे, जूस बोल सकते हैं इसे, अनार और सेब का मिक्स तैयार किया है, क्योंकि मैंने चीकू वाला पिया नहीं था। Thank you Joshi ji. इनको बहुत टाइम लगा है, पहले इन्होंने नारियल के दाने निकाले होंगे, सेब को काटा होगा, फिर ग्राइंड किया होगा, फिर उसे छाना होगा। यार इतने एफर्ट, काफ़ी अच्छा बना है। Thank you Joshi ji.
Welcome welcome welcome.
Welcome तो बोलो, Welcome welcome. भरी हुई शिमला मिर्च के साथ यहाँ पर पीली वाली दाल भी तैयार की गई है। घर वालों के लिए दाल के साथ थोड़े से चावल भी तैयार कर लिए गए हैं। और यहाँ पर मैं थोड़ी सी गर्मा गर्म रोटियाँ तैयार कर रही हूँ। फाइनली अभी वो मोमेंट है जहाँ पे रिजल्ट पता लगने वाला है, मेहनत सुखार्थ हुई है कि नहीं। क्या कहना चाहेंगे जोशी जी?
बढ़िया हो रहा है।
सही हो रहा है?
हाँ अच्छा आ रहा है, बढ़िया।
मसाले का टेस्ट आ रहा है?
मसाला शिमला मिर्च का अच्छा टेस्ट आ रहा है ना।
सही है। आज एक के बाद एक काम होता रहा, टाइम ही नहीं मिल पाया बर्तन साफ करने का, तो ढेर लग चुका है बर्तनों का आज। यहाँ पर सिंक मेरा छोटा सा है ना, तो इसलिए बर्तन मैं हाथों हाथ धो लेती हूँ, नहीं तो ढेर लग जाता है। अभी यहाँ से लेकर वहाँ से लेकर वहाँ तक बर्तन ही बर्तन सारे भरे पड़े हैं धोने वाले। ऐसे टाइम पे मम्मी की बड़ी याद आती है मेरे को सच में, जब थक जाती हूँ ना बहुत ज़्यादा, कि मम्मी होती तो थोड़ा सा सुकून मिलता। फिर भी जोशी जी घर में होते हैं तो थोड़ा बहुत हाथ बटा देते हैं मेरा, नहीं तो फिर तो बिल्कुल ही अकेली पड़ जाती हूँ मैं। रसोई का कामकाज निपटाने के बाद मैं आ गई थी रूम में और आपके कमेंट्स के रिप्लाई करने लग गई थी। टाइम का पता ही नहीं लगा, कमेंट्स के रिप्लाई करते करते भी रात के बारह बज के पच्चीस मिनट हो चुके हैं। Good morning everyone. तो अभी मैं कमेंट्स रीड करने लगी हूँ जो मेन मेन कमेंट है। तो सबसे पहला जो कमेंट आज के व्लॉग में आया है उनका नाम है आरती शर्मा, उनका नाम भी आरती ही है। तो उन्होंने कमेंट किया love you the lots of love, God bless you. और जो पिंड कमेंट है वो है रंजना यादव जी का। इन्होंने लिखा है thank you दी मेरे कहने पे हनीमून की पिक्स शेयर करने के लिए, और दिल वाले इमोजी भेजे हैं, love you the lots of love, God bless you. और नेक्स्ट कमेंट आया है सीमा विश्वकर्मा जी का, गॉड ब्लेस you guys, बहुत अच्छा वीडियो था आज का, आप दोनों खूब खुश रहो, ऐसे ही आपको दी रोज़ देख के बहुत अच्छा लगता है, पर आज अनिल जी बहुत अच्छे लगे आपके साथ, खुश थे और थोड़ा हंसे भी, और बस आप दोनों ऐसे ही हैप्पी रहो, Bholenath bless you guys, thank you so much इतनी ब्लेसिंग्स, इतना प्यार देने के लिए।
और नेक्स्ट कमेंट है मोहिनी खुशी जी का, हमने तो देखा भी नहीं जहाज़, बस उड़ते हुए ही देखा है, उसमें ही बहुत खुश हो जाते हैं। भोलेनाथ कृपा करें और आने वाला टाइम आपका बहुत अच्छा हो, जल्दी से आपको भी जहाज जहाज़ में बैठने का मौका मिले। तो कामिनी बिष्ट जी का कमेंट आया है, मेरे हस्बैंड एयरफोर्स में है, शादी से पहले सब कहते थे एरोप्लेन में घूमोगे, आज पाँच साल हो गए एक बार भी नहीं बैठे अभी तक। तो ये ज़िंदगी की सच्चाई है, जैसे कहते हैं कि हाँ ऐसा होगा वैसा होगा, तो जैसे कुछ ये इवेंट में है तो सब लोग मुझे भी बोलते थे हाँ घूमना शूमना होगा, बाहर इवेंट्स में जाओगे, फलाना ढिमकाना, बाहर ही घूमती रहेगी तो ये तो। लेकिन कितना मैं बाहर घूमती हूँ वो आप लोग भी देखते हो। इवन कोई शादी ब्याह भी होती है इनकी फ्रेंड की तो भी अकेले ही जाते हैं, मुझे तब भी नहीं लेके जाते। तो कुछ नहीं होता यार, ज़रूरी नहीं होता कि हाँ जैसा हम सोचे वैसे आने वाले टाइम पे हो भी। तो आज का दिन जो भी था जैसा भी था आपने ब्लॉग में देख लिया है। आ, काम काज तो चलते ही रहते हैं, लेकिन अगर आपके लिए कुछ कोई कुछ थोड़ा सा भी स्पेशल करता है तो बहुत अच्छी वाली फीलिंग आती है अंदर से। तो कुछ ने मेरे लिए अनार का रस जो निकाला उस पर उन्होंने स्पेशल एफर्ट्स डाले और अपने आप से उन्होंने अपने लिए भी बना लिया। अगर मुझे बोलते तो मुझे ही बनाना पड़ता, तो उन्होंने खुद भी बना लिया, तो इतना काम मेरा कम हो गया। उबले हुए आलू मेरे से छिलवा दिए, तो उतना ही मुझे उन्होंने मेरी हेल्प कर दी, तो मेरे को उतने में बहुत ज़्यादा खुशी है। तो बस ऐसे ही साथ बना रहे, प्रेम प्यार बना रहे, अपना आशीर्वाद अपना प्यार ऐसे ही दीजिएगा हमारी जोड़ी को। तो अभी ये बैठे हुए यहाँ पे गेम खेल रहे हैं मोबाइल में और मैं लगी हुई अपने फ़ोन पे आपके कमेंट्स के रिप्लाई कर रही थी। मेरी कमर में दर्द हो गया, वैसे इतनी थकान मुझे होती नहीं है, पता नहीं क्यों आज इतनी थकान होगी, जैसे पीट रखा हो किसी ने एकदम से, लातों में दर्द, कमर में दर्द, डैडी पीछे लगा रखा है, ऐसे धार लगा के लेटी पड़ी हूँ मैं। <laughs> तो ठीक है गाइज, आज की वीडियो आज का व्लॉग यहीं तक था। अगर आपने अभी तक इस चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर दीजिएगा, बेल आइकन को ज़रूर दबा दीजिएगा। बहुत जल्द मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो नेक्स्ट व्लॉग में किसी न्यू टॉपिक के साथ। मेरा ना मुंह भी सूख रहा है बार बार। तो ठीक है, मिलते हैं बहुत जल्द। ये आहा आहा।
मेरे दुख सुख का साथी मेरा टैडू।